नमस्कार साथियों, स्वागत करता हूं मैं अपने YouTube channel total vacancy पर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के माध्यम से एक बहुत ही बेहतरीन जानकारी आप सभी को बताने वाले हैं। जैसा कि आपको पता है बीटीएससी के माध्यम से एएनएम के लिए अब जल्दी Counselling होना है। इसके लिए Scrutiny यहाँ पर जारी हो चुका है। ऑब्जेक्शन कई सारे लोग कर भी चुके हैं, कई सारे लोग कर रहे हैं। इसी के संबंधित कुछ यहाँ पर ऐसे प्रश्न हैं जो कि इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। ये सभी प्रश्न Counselling के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं। तो जिन लोगों का भी रिजल्ट हुआ है चाहे नहीं हुआ है, आप लोग इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा, क्योंकि आप चाहे यहाँ पर फॉर्म सुधारना चाहते हो, चाहे आप यहाँ पर Scrutiny में हिस्सा ले चुके हो, चाहे आपका फॉर्म सही है, बहुत सारे यहाँ पर प्रश्न मैं आपको यहाँ पर डिटेल्स में बताऊंगा। Counselling से रिलेटेड भी यहाँ पर जानकारी दूंगा, कट ऑफ के रिगार्डिंग भी जानकारी दूंगा। तो वीडियो थोड़ी सी जरूर लंबी जरूर होगी, पर वीडियो में इतनी जानकारी आपको मिलने वाली है कि कोई भी अदर चैनल पर नहीं मिलता है। तो दोस्तों आप सभी से एक दरख्वास्त हमेशा से रहता है, दोस्तों जो भी चैनल पर नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल नोटिफिकेशन ऑल पे सेलेक्ट कर लीजिएगा, क्योंकि सब्सक्राइब करने से एक हमें मोटिवेशन मिलता है आगे की वीडियोस बनाने के लिए, और आपको नोटिफिकेशन हमारे वीडियोस के लगातार मिलते रहेंगे। तो सब्सक्राइब जरूर जरूर बनता है दोस्तों इसी बात पर। चलिए साथियों, Counselling के लिए और Scrutiny को संबंधित कुछ जो कि प्रश्न है जो कि आप सभी के सामने डिस्कस करते हो और आप लोग को उसके लिए उत्तर बताते हैं, और ये सभी प्रश्न आपके द्वारा ही पूछे गए हैं कई सारे अभ्यर्थियों के द्वारा। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पर बेसिकली जो कुछ बड़े प्रश्न हैं वो मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ, तो वीडियो के लास्ट तक जरूर जरूर बने रहिएगा। जो भी Counselling में जाने वाले हो साथियों, या फिर आप लोग जाने वाले हो, या फिर आप लोगों को यहाँ पर रिजल्ट में नाम लाना है, तो इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा, क्योंकि सभी जानकारियों के बारे में आपको डिटेल्स में बताएंगे। सबसे पहला प्रश्न बहुत सारे लोगों के द्वारा यहाँ पर पूछा गया और कई सारे लोगों का मैंने देखा है जिनका कि फॉर्म है, जो कि Scrutiny का फॉर्म है, उसे जनरल में डाल दिया गया है। अब उनका क्या गलती है ये मैं आप लोग को यहाँ पर बताना चाहता हूँ दोस्तों। सबसे पहले साथियों, इन्हें जो कि दो कारण से जनरल में डाला गया है। पहला तो वो कैंडिडेट्स आ जाते हैं जो कैंडिडेट्स मतलब कि जाति प्रमाण पत्र अपलोड नहीं किए हैं, या फिर जाति प्रमाण पत्र अब अपलोड किए हैं पर उन्होंने क्या किए हैं कि उनके लिए आरक्षण जो प्रमाण पत्र है, मान के चलिए अगर बीसी कैटेगरी का ही एग्जाम्पल लेते हैं आ, तो यहाँ पर इनके लिए आरक्षण के लिए जो कि एनसीएल यानी कि नॉन क्रीमी लेयर यहाँ पर डालना था। तो अगर आपने नॉन क्रीमी लेयर नहीं डाला होंगे तो यहाँ पर आपको आपत्ति दर्ज करने को तो दिया होगा कि आप एनसीएल जमा कीजिए, लेकिन आपकी कैटेगरी अभी भी चाहे हो सकता है कि जनरल में डाल दिया गया होगा। और एक बात और दोस्तों, दो भी जो भी लोग यहाँ पर दूसरे राज्य से आवेदन किए हैं, चाहे वो झारखंड से हो, चाहे वो यूपी से हो, चाहे वो राजस्थान से हो, कई सारे कैंडिडेट्स का मैंने यहाँ पर देख चुका हूँ, उन सभी कैंडिडेट्स को भी यहाँ पर आप लोग में जनरल में डाल दिया जाएगा, क्योंकि उनके पास भी आप कह सकते हो बिहार के निवासी या फिर वो सभी प्रमाण पत्र नहीं होते हैं, तो इस कारण से उन लोगों को भी जनरल में डाल दिया जाएगा, ये आप समझ लीजिए। अब साथियों दूसरे प्रश्न यहाँ पर चलते हैं। बहुत सारे बेसिकली यहाँ पर पूछना है कई सारे कैंडिडेट्स का जिनका कि रिजल्ट अब लगभग हो चुका है, जिनको कि अब मेरिट को लेकर के चिंता जता रहे हैं। देखिए चिंता किस लिए है मेरिट को लेकर के, क्योंकि मेरिट में जिनका भी नाम आ जाता है, जिनका भी मेरिट में नाम आ जाता है उनका हंड्रेड परसेंट आप मान सकते हो, हंड्रेड परसेंट उनका चयन होगा, यानी कि उनकी नौकरी लग जाएगी सिर्फ और सिर्फ मेरिट लिस्ट में नाम आने के कारण से। तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मेरिट में कितना नंबर पर होगा। देखिए बेसिकली तो मैं आपको अपडेट भी दे दिया हूँ, इसके लिए मैं हो सकेगा तो कुछ दिनों के अंतराल में यहाँ पर वीडियो लाने की कोशिश करूँगा। देखिए वीडियो लाने में कोई दिक्कत नहीं है, जो भी मेरे पास अभी के आ, मामले में यहाँ पर आप कह सकते हो रिकॉर्ड है उसी के अनुसार मैं रिजल्ट लाता हूँ और उसके आधार पर मैं कट ऑफ ही लाऊंगा। तो हो सकता है कुछ लोग यहाँ पर इसके विरुद्ध में हो, किसी कोई का अगर सिलेक्शन होगा तो वो ज़रूरी है कि वो सपोर्ट में रहेंगे और जिनका सिलेक्शन नहीं होगा वो ज़रूरी है कि विरोध में रहेंगे। तो यहाँ पर मैं अभी उसके लिए नहीं चाहता हूँ कि यहाँ पर जो कि लोगों को गुमराह करूँ या फिर जो भी आप कर सकते हो, क्योंकि लोग हैं जो कि बहुत सारे लोग अलग अलग थिंकिंग के होते हैं। तो यहाँ पर मैं पहले ही कह देना चाहता हूँ, अगर ऑफिशियली जैसे ही कट ऑफ यहाँ पर Counselling में आपका कट ऑफ जारी किया जाएगा, हो सकता है तो मैं उस समय यहाँ पर आप लोग के लिए मेरिट का कट ऑफ लेके आऊँगा, या फिर मैं आप लोग के लिए कल हो सकता है तो मैं यहाँ पर आप लोग के लिए मेरिट के लिए कट ऑफ बताऊंगा, जिसमें कि मैं आप लोग के सभी कैटेगरी यानी कि यूआर कैटेगरी, आपका जनरल कैटेगरी हो गया, बीसी कैटेगरी, सभी के लिए मेरिट लिस्ट में, क्योंकि मेरिट लिस्ट में आपका अगर नाम आ जाता है तो आपका हंड्रेड परसेंट चांस हो जाता है कि आपका नौकरी लगेगी। तो उसके लिए कितना नंबर चाहिए उसके लिए भी मैं अपना अनुमान के अनुसार यहाँ पर आप लोग के लिए मेरिट लिस्ट लाने वाला हूँ, यानी कि कट ऑफ। अभी के लिए आप समझ सकते हो कि आप लोग का जितना भी यहाँ पर रिजल्ट के कट ऑफ गए हैं उससे कम से कम तो तीन से चार नंबर आप प्लस कर सकते हो, क्योंकि Counselling में कम से कम तो दोस्तों आपका रेशियो आपको पता होना चाहिए कि एक रेशियो तीन है, यानी कि एक नौकरी के लिए करीबन आपको तीन लोगों को पिछाड़ना है, मतलब कि यहाँ पर आपको उनसे अच्छा प्रदर्शन करना है, यानी कि आपको उनसे अच्छा यहाँ पर नंबर आपका होना चाहिए, तभी आपका चयन किया जाएगा मेधा सूची में। तो इसके लिए आपको घबराना नहीं है, इसके लिए मैं आपको डिटेल्स में समझाऊंगा, तो उसके लिए निश्चित रहिएगा। साथ ही में तीसरे नंबर पॉइंट पे मैं बताना चाहता हूँ टिकट नंबर कैसे ले। बहुत सारे कैंडिडेट्स अभी भी घबरा रहे होंगे टिकट नंबर को लेकर के। तो देखिए अभी के रिपोर्ट के अनुसार तो टिकट नंबर मिलना शुरू हो गया है। अब यहाँ पर यह है कि अब आप जब आवेदन करते हो तो उस समय अगर सर्वर डाउन होता है तो फिर आपको दिक्कत हो जाएंगे। तो इसी कारण से मैं कह देना चाहता हूँ, जब भी आपको यहाँ पर टिकट नंबर लेना है उस समय को क्या कीजिएगा, जब ट्रैफिक कम रहता है, ट्रैफिक कम सबसे सुबह रहता है और सबसे शाम को मतलब रहता है, तो सुबह और शाम को ट्रैफिक कम रहता है, उस समय आप लोग यहाँ पर कीजिएगा, आपका टिकट नंबर आराम से मिल जाएगा, ईजिली मिल जाएगा। अब जिन कैंडिडेट्स का दो बार चांस गवा चुके हैं अब वो क्या करेंगे, उनके लिए दोस्तों मैंने बीटीएससी को मेल लिख चुका हूं। अब जैसे ही कोई भी अपडेट आता है मैं अपने ऊपर से कुछ भी कर सकता हूं। देखिए अब जिन लोगों का भी यहाँ पर दो चांस खत्म हो चुका है वो क्या कीजिए, बीटीएससी को मेल कर दीजिए, क्योंकि आप सभी के लिए हित के लिए रहेगा। अगर मैं अकेले कितना मेल कर सकता हूँ, मैं रोज़ाना ज़्यादा ज़्यादा दो मेल कर सकता हूँ, उससे ज़्यादा मैं नहीं कर सकता हूँ। तो आप सभी से जिन लोगों का भी ये गलतियाँ हुआ है, मतलब दो बार चांस खत्म हो चुका है, तो आप बी को मेल कीजिए और उनसे मांग कीजिए, या फिर तो बीटीएससी ऑफिस जाइए। जितना हो सकता है मैं उतना आपको बता सकता हूँ और मैं जितना हो सकता है उतना कर सकता हूँ, मैं हद से ज़्यादा नहीं कर सकता हूँ। ऑडियंस आप लोग हो, आप लोग को जो करना है वो कर सकते हो। अब कई सारे लोग हैं जो कि यहाँ पर पूछ रहे हैं कि सर मेरा सब कुछ सही है, यानी कि मेरा सिलेक्शन भी हो चुका है, ग्रीन में मेरा है, साथ ही में हमारा नाम, मेरा पिता का नाम, सभी कुछ यहाँ पर सभी कुछ एकदम करेक्ट है, तो इसका बाद क्या करना है। बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि यहाँ पर नो पर क्लिक करना है, यस पर क्लिक करना है, या फिर जो भी। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले कह देना चाहता हूँ, नो पर तो आपका सिलेक्ट पहले से ही रहता है। उस समय आप क्या कीजिए, एक स्क्रीनशॉट मैं पहले से भी कहते आ रहा हूँ, इसके एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, हो सके तो उसे प्रिंट आउट निकलवा लीजिए। प्रिंट आउट स्क्रीनशॉट को भी ले सकते हो, या फिर आप उसे ही प्रिंट आउट निकलवा लीजिए और उसे पेपर में कन्वर्ट करा लीजिए, और उसे आप लोग हो सके तो Counselling के दिन ले जाइएगा। और दोस्तों आप लोग अब आप लोग यहाँ पर Counselling के कार्यों को स्टार्ट कीजिए। यहाँ पर Counselling यानी कि अपना डॉक्यूमेंट्स वॉक्यूमेंट्स जो भी आपके यहाँ पर चीज़ें हैं उन सभी को लिए आप यहाँ पर शुरुआत कर दीजिए, क्योंकि अब आप लोग का लगभग 90 टू 95% निश्चित हो जाइए आपका जो कि Counselling में नाम जरूर से जरूर आएगा। तो अभी से ही आप शुरुआत कर लीजिए, अपने डॉक्यूमेंट्स हैं उसे अरेंजमेंट कर लीजिए और आपके जो भी यहाँ पर लग रहे हैं वो सभी कुछ यहाँ पर आप अरेंज कर लीजिए। अब डॉक्यूमेंट क्या-क्या लगेगा इसके लिए मैं सेपरेट वीडियो हो सकेगा तो यहाँ पर जल्द ही लाने की कोशिश करूँगा। ऐसे जो भी प्रमाण पत्र आपने अपलोड किया और जो भी आपको लगता है मूल प्रमाण पत्र में जो भी आपको चीज़ें लगता है कि ले जाना चाहिए वो सभी चीज़ ले जाइएगा। साथ ही में दोस्तों मैं पहले ही कह देना चाहता हूँ, सभी चीज़ों का आपको फोटोकॉपी कम से कम तो चार-चार सभी चीज़ों का फोटोकॉपी आप करा लीजिएगा, जिससे कि आपको आसानी होगा, क्योंकि वहाँ पर आपका ओरिजिनल, आपका ओरिजिनल तो देखेगा ही, साथ ही में आपके जो भी फोटोकॉपी रहेंगे वो वहाँ पर जमा हो जाएंगे। अब कई सारे फ्रेंड्स ऐसे भी हैं पाए गए हैं, देखिए एनसीएल का ही सिर्फ मैं बात नहीं करना चाहता हूं। अगर आप ईडब्ल्यूएस में आते हो तो आपको इकोनॉमिकली वीक स्टूडेंट्स के लिए जो कि कागज़ लगता है आरक्षण के लिए, अगर आप एससी कैटेगरी में आते हो तो उसके लिए भी अलग एक कागजात रहता है, और अगर आप कोई और जाति में आते हो तो उसके लिए रहता है। एनसीएल तो खासतौर पर बीसी और ईबीसी के लिए है। तो यहाँ पर अगर एनसीएल आपने शुरुआती में नहीं लगाया था, क्योंकि क्या हुआ था यहाँ पर कई सारे लोग थे जो कि बनवाने के लिए दिए थे एनसीएल, पर बनवा नहीं पाए थे पंद्रह तारीख तक, क्योंकि लास्ट डेट पंद्रह हो गया था। देखिए पहले क्या हुआ था, पहले डेट था लास्ट डेट यहाँ पर महीने का लास्ट दिन, उसके बाद डेट बढ़ा करके आठ कर दिया, उसके बाद डेट बढ़ा करके पंद्रह कर दिया। तो यहाँ पर अगर आपने एनसीएल नहीं लगा पाए थे तो यहाँ पर अगर आप सोच रहे हो कि नया एनसीएल लगा करके बना करके यहाँ पर लगा देंगे तो ऐसा नहीं चलेगा दोस्तों, आप लोग अभी से ही जान लीजिए, क्योंकि ये एनसीएल आपका पंद्रह से पहले का मांगा जा रहा है। पंद्रह कौन सा पंद्रह, पंद्रह नौ मतलब पंद्रह सितंबर से पहले का ही मांगा जा रहा है दोस्तों। ये नहीं कि आप नया एनसीएल लगा दीजिएगा तो आपको यहाँ पर बीसी कैटेगरी में कर दिया जाएगा, ये सभी आप लोग समझ लीजिए। साथ ही में दोस्तों Counselling के लिए क्या-क्या लगेंगे डॉक्यूमेंट्स, इसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा, इसके लिए निश्चित रहिएगा। लेकिन मैं पहले ही बता देना चाहता हूं, जो भी जो भी डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर आपने अपलोड किया है और जो भी मूल्य प्रमाण पत्र हैं, जो भी आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, आपका जो भी एकदम ईजिली टेंथ का सर्टिफिकेट, ये सभी कागजात आप ले जाइएगा। और कई सारे स्टूडेंट्स हैं वो नाम या अथवा यहाँ पर आप कह सकते हो कि एड्रेस को लेकर के चिंतित है, तो देखिए एड्रेस को लेकर के आपको चिंतित नहीं होना चाहिए। एड्रेस को तो आप लोग में समझ सकते हो कि बीटीएससी को एड्रेस के लिए उतना क्या फ़र्क पड़ेगा, वो ज़्यादा से ज़्यादा आपका नाम देखेगा, आपका फादर्स नेम देखेगा, थोड़ा बहुत अगर नाम में गलती है तो ऑब्जेक्शन दे दीजिए, वो आपके लिए अच्छा रहेगा। अब कई सारे लोग पूछ रहे हैं कि मेरिट लिस्ट किस हिसाब से बनेगा, क्योंकि कई सारे लोग को अब लग रहा है रिजल्ट तो बना है जो कि आपका एएनएम के डिप्लोमा के अनुसार और मेरिट लिस्ट टेंथ के अनुसार बनेगा। बहुत सारे, हाँ फ्रेंड्स आप सही सुन रहे हो, बहुत सारे फ्रेंड्स मुझे कमेंट किए कि सर टेंथ का मार्क्स में इतना कम है तो कैसे, मतलब टेंथ पर वो सोच रहे हैं कि टेंथ पर मेरिट बनेगा। मैं आपको पहले ही एक्सप्लेन कर दिया हूं दोस्तों कि आपका जो पॉइंट आया है, मतलब पचास दशमलव जो भी आया है, या फिर आपका पामन या फिर जितना भी आपका पॉइंट आया है, मैं आपको कहना चाहता हूँ आपके उसी के अनुसार मेरिट भी बनना है। ये मत समझिएगा कि आपके मेरिट के लिए कुछ और जोड़ा जाएगा या फिर टेंथ का जोड़ा जाएगा। टेंथ और ट्वेल्थ का जब जोड़ा जाएगा जब किसी दो में टाई होता है, टाई होगा तब आप दोनों के लिए यहाँ पर टेंथ में देखा जाएगा कि किनका ज़्यादा नंबर है, तब उन लोग को चयनित किया जाएगा। तो टेंथ के लिए वो आप सर्टिफिकेट समझ लीजिए, अभी टेंथ का कोई काम नहीं है आप लोग के लिए, जो भी है जो भी है वो अभी आपका मेरिट बनेगा, वो भी एएनएम के डिप्लोमा के अनुसार ही बनेगा, ये आप समझ लीजिए। साथ ही में कई सारे लोग का पूछना है दोस्तों कि पैसे वाले का हुआ है क्या। देखिए पैसे वाले का मैं पहले ही आप लोगों को जानकारी दे दिया हूँ, ऐसा आप कोई भी कागज़ नहीं दिखा सकते हो। जैसा कि आपको पता है बीसी कैटेगरी में, बीसी कैटेगरी में फिफ्टी प्लस गया कट ऑफ, आप चाहे कुछ भी कर लीजिए, अगर वो पाँच लाख दस लाख भी देंगे, तैंतालीस जिनका कि तैंतालीस नंबर आ रहा है, तैंतालीस दशमलव मान के चलिए पाँच नंबर आ रहा है, उनको अगर वो दस लाख भी रुपए देते हैं तो यहाँ पर उन्हें बीसी में चयन नहीं किए जाएंगे। ये मेरा खुद, मतलब आप खुद नहीं बोलना चाहता हूँ, यहाँ पर मेरे मतलब पास ही के कई सारे लोगों के साथ ऐसा हो चुका है जिन्होंने कि पैसे भी दिए हुए थे पर इन लोगों का चयन नहीं हुआ है। और कई सारे लोग जो कि मुझे टेलीग्राम से जुटे हुए हैं, टेलीग्राम पर भी कई सारे लोगों ने मुझे अपडेट दिया है कि सर मेरे से ऐसे हो चुका है। कई सारे लोगों ने तो फेक एक्सपीरियंस बनाया हुआ है, फेक एक्सपीरियंस बनाया हुआ है, उन लोगों को भी मैं आगाह कर देना चाहता हूँ। आप लोगों का भी यहाँ पर हो सकता है Counselling में आप सभी को भी बहुत बड़ा गलतियाँ की हैं आप लोगों ने भी, जो पाँच हज़ार रुपये दे करके एक एक साल का एक्सपीरियंस बनवाए हैं, वो फेक एक्सपीरियंस आप लोग पर भी काम नहीं आएगा दोस्तों। तो मैं पहले ही कह देना चाहता हूँ पैसे वाले का नहीं होगा, ये आप समझ लीजिए। मतलब कि अगर आपका पचास का कट ऑफ आता है तो अगर आपका इक्यावन रहेगा तभी आपका चयन होगा, ना कि आपका आप मान के चलिए उनचास रहेगा तो आप चयन होगा। चाहे आप कितने रुपए दे दीजिए आपका चयन नहीं होगा, ये एकदम लिखित है, एकदम समझ लीजिए आप सभी। पैसे के बिना होना है तो होगा, नहीं मतलब कि मतलब बिना अगर आप पैसे भी नहीं दियो तो कोई दिक्कत नहीं है, कट ऑफ के ऊपर जाएगा तो आपका हंड्रेड एंड टेन परसेंट होगा। साथ ही में दोस्तों एक और पॉइंट यहाँ पर मैं नौवें नंबर पे बताना चाहता हूँ, डिप्लोमा और रजिस्ट्रेशन का अंतर। कई सारे लोग इसमें नहीं अंतर समझ पा रहे हैं। डिप्लोमा आपके जो दो साल के आपने आपका जो कि डिप्लोमा है वो है डिप्लोमा, रजिस्ट्रेशन जो कि बी एन आर सी से आपने रजिस्ट्रेशन करवाया है वो है रजिस्ट्रेशन कागज़। और ये रजिस्ट्रेशन कागज़ अदर अदर स्टेट के लिए अदर अदर वेरी भी करता है, माने कि अगर आप यूपी से हो तो आपका यूपी एन आर सी होगा, अगर आप राजस्थान से हो तो आपका जो कि आर एन जो होगा राजस्थान नर्सिंग रजिस्ट्रेशन काउंसिल। उसी प्रकार से ये स्टेट टू स्टेट वेरी करता है और इसमें बिहार का ही मांगा गया है, ये आप समझ लीजिए। तो जो भी कैंडिडेट्स राजस्थान मतलब कि अभी तक रजिस्ट्रेशन कागज़ नहीं डाले हैं वो डाल दीजिएगा। साथ ही में दोस्तों लास्ट पॉइंट में बताने वाला हूँ, जाति और आरक्षण पत्र कहाँ का दिया दोस्तों। इस पर भी कई सारे लोगों ने गलतियां की है कि जाति और आरक्षण पत्र, जो भी आपका आरक्षण मान के चलिए अगर आप बीसी कैटेगरी में आते हो तो आपको एनसीएल चाहिए, ईबीसी के लिए भी एनसीएल चाहिए। तो उसी प्रकार से आपके लिए आरक्षण पत्र और जाति कहाँ का लगना था वो भी अभी तक की कई सारे कैंडिडेट्स को नहीं पता है। तो देखिए मैं पहले ही बता देना चाहता हूँ, ये दोनों आपके मायके का यानी कि आपके पिता के नाम से बनाना था, पिता के नाम से बनाना था। कई सारे कैंडिडेट्स ने गलती करके पति के नाम से ही अपलोड कर दिया है, क्योंकि पति के नाम से कई सारे लोगों को बना हुआ रहता है जो कि अभी रहते हैं जहाँ पर, तो वहाँ पर से ये गलतियाँ हुई है। तो आप लोगों को, आप लोगों को यहाँ पर जनरल में डाल दिया जाएगा, ये आप समझ लीजिए। तो यही मैं आपको लिए अपडेट लाया हूँ। अगर आपको जानकारी थोड़ी सी भी पसंद आई तो जरूर जरूर चैनल को सब्सक्राइब करके इस मेहनत को साकार कीजिएगा, क्योंकि मैं दिन भर जितना हो सकता है मैं उतना आप सभी के लिए सहायता करता हूँ, चाहे वो टेलीग्राम से हो, चाहे वो यहाँ पर आपका यूट्यूब के कमेंट से हो, सभी का मैं यहाँ पर जितना भी जानकारी आता है सबसे पहले मैं आपको अपडेट देना चाहता हूँ। तो दोस्तों इस मेहनत को जरूर जरूर चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करके इस मेहनत को साकार कीजिएगा और अपने सभी दोस्तों के साथ, जी हाँ साथियों, अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि Counselling के लिए कोई भी दिक्कत ना हो। और आगे के जो भी यहाँ पर प्रश्न है आप नीचे कमेंट कर दीजिएगा साथियों। और आप लोग कट ऑफ को लेकर के और यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में क्या-क्या कागजात लगेंगे इसको लेकर के निश्चित रहिएगा। आप लोगों के लिए मैं सेपरेटली वीडियो लाऊंगा, निश्चित रहिएगा आप सभी। तो दोस्तों मिलते कोई वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thank you for watching video, मिलते हैं, धन्यवाद।